Hello friends, स्वागत है आपका मेरे चैनल Recipes by sushma में। और आज मैं बनाने जा रही हूँ आलू भुजिया सेव, बिल्कुल बाजार जैसे खस्ता आलू भुजिया सेव। तो इसके लिए हमें चाहिए 2 कप बेसन और इसके बाद मैंने ये इसमें डाल दिया है स्वाद के अनुसार नमक, 1 टीस्पून हल्दी और थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर। अब इसे अच्छे से इस प्रकार से मिला लेंगे और फिर इसमें डालना है ऑयल। तो ये मैंने 4 टीस्पून ऑयल इसमें डाला है और ऑयल डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि उसमें गांठ ना रहे। तो हाथ से इसे अच्छे से मसल के मिक्स कर लेना है। तो इस प्रकार से इसे मिक्स कर लेंगे। दो हाथ से बराबर से इस प्रकार से दबा के अच्छे से मिक्स कर लेना है। और ऑयल जब पूरे बेसन में अच्छी तरह से ऑयल मिक्स हो जाएगा, अब इसे एक साइड रख दूंगी मैं। और ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है, इसे एक साइड रख दिया। और मैंने ये लिए हैं 2 उबले हुए आलू और ये गर्म है इसलिए मैं इसे काट ले रही हूँ। और अब इसे मैश कर लेना है इस प्रकार से, ताकि इसमें बिल्कुल भी गांठ नहीं होनी चाहिए। गांठ मतलब इसके टुकड़े नहीं होने चाहिए, इस पर अच्छे से मैश करना है। तो आपके पास इस प्रकार से मैश करने का हो तो, नहीं तो किसी कटोरी के पिछले वाले हिस्से से भी आप इस प्रकार से इसे मैश कर सकते हैं। आलू अच्छे तरीके से मैश कर लेना है। एक बार और इसे अच्छे से दबा दबा के इस प्रकार से पूरा आलू को अच्छे से मसल लेना है। और अब इसे मैंने ये देखिए अच्छे से मैश हो गया, इसे एक साइड रख दिया। और अब बेसन का आटा लगाना है, तो इसमें पानी से, ठंडे नॉर्मल पानी से ही आटा लगाना है। तो ये मैंने इसमें पानी डाल के आटा इसका लगा रही हूँ। तो इस प्रकार से थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल के इसका आटा लगा लेंगे। तो इस प्रकार से इसे थोड़ा सा पानी इसमें और ऐड करना है। और चम्मच से उतने अच्छे से आटा लगाते नहीं बनेगा, इसलिए अब मैं हाथ से इसे आटा को गूंदूंगी। तो इसी टाइम पे आलू भी इसमें मिला देने हैं ताकि आलू और बेसन अच्छे से मिक्स हो जाए और अच्छे से फेंट भी लेना है उसे। तो अब मैं चम्मच एक साइड रख देती हूँ चम्मच से, क्योंकि अच्छे से आटा लगाते नहीं बनता है। तो ये मैंने चम्मच एक साइड रख दी और हाथ साफ करके अब हाथ से ही आटा लगाना है। तो इस प्रकार से देखिए हाथ से ज़्यादा अच्छे तरीके से इसे फेंटते भी बनता है और आलू को मसलते भी बनता है।
बेसन और आलू को अच्छे से मैश इस प्रकार से मिला लेना है। अच्छे से फेंटना भी है ताकि सेव अच्छे खस्ता बने। इस प्रकार से खूब अच्छे से इसे फेंट लेना है। ये देखिए, ये मैंने फेंट लिया है और अब मैंने हाथ धो लिए हैं और एक बार चम्मच से भी और इसे फेंट ले रही हूँ ताकि अच्छे से सेव बने। तो मैंने चम्मच से भी इसे अच्छे से फेंट लिया और अब मैं ले रही हूँ सांचा सेव बनाने के लिए। तो मैंने इसे पहले से धो के सुखा लिया था और अब इसमें ऑयलिंग करनी है। तो इसके सभी पार्ट्स में ऑयल लगा लेना है। इस प्रकार से सभी तरफ ऑयल लगा देंगे और ऑयल लगाने के बाद अब इसमें ये बेसन का घोल इसमें डाल लेना है। पेस्ट जो हमने तैयार किया है वो इसमें भर लेना है। और घोल जो है इसका बेसन का जो आटा लगाया है वो बहुत पतला नहीं करना है और ना ही बहुत कड़ा लगाना है। बिल्कुल इतना होना चाहिए कि आप आसानी से मशीन से उसे दबा के निकाल सके। बहुत ज़्यादा कड़ा लगाने से फिर वो दबाने में दिक्कत होती है। तो ये मैंने कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दी थी। ये देखिए फटाफट से सेव निकलते जा रहे हैं। और गैस की फ्लेम जो है मीडियम ही रखना है, बहुत तेज पे इसे नहीं सेकना है। मैंने मीडियम फ्लेम पे सेव निकाले थे। और ये देखिए ज़्यादा देर तक इसे तलना भी नहीं पड़ता है। एक साइड का ये पूरा तल चुका है, दूसरे साइड पलट दिया और बहुत जल्दी सिक भी जाते हैं ये। ये देखिए ये हो गया। इसे अब मैं निकाल ले रही हूँ। इसे निकाल के अलग रख लिया और इसी प्रकार से सभी सेव को झाड़ लेना है। बहुत जल्दी बन जाते हैं ये सेव। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और पसंद आए तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो ये देखिए सेव तल के फटाफट सेव बन जाते हैं और टेस्ट में बिल्कुल बाज़ार जैसा टेस्ट आता है और मेरे बच्चों को तो बहुत पसंद आता है। मैं बाज़ार से बिल्कुल नहीं लेती हूँ। आप भी ज़रूर बना के देखिए, बहुत टेस्टी बनते हैं ये। ये देखिए पूरा मैंने बना लिया है और 2 कप बेसन से ये इतने सेव बनके तैयार हो जाते हैं। तो है ना बहुत ही आसान तरीका और खाने में उतने ही लाजवाब। तो आप ज़रूर कमेंट करके बताइए मुझे कि सेव कैसे लगे, वीडियो कैसा।